तो नमस्कार, Golden Chance institute में आपका स्वागत है। हाँ दोस्तों, आज आप लोगों के लिए एक स्पेशल वीडियो लाए हैं जो कि रेलवे ग्रुप डी के लिए स्पेशल विज्ञान है, जो आप लोगों के लिए परीक्षा में बहुत उपयोगी होगा। और इसमें मात्र पाँच क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व कराए जाएँगे, जो कि आज का पहला वीडियो है। और आप लोग जो है मात्र 20 वीडियो देखिए, उसके बाद जो है आपका विज्ञान का प्रॉब्लम सारा खत्म हो जाएगा। और दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि जो भी हमारे नए दोस्त हैं, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बने बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे जो भी नोटिफिकेशन पहुँचे आपके पास सबसे पहले पहुँचे और अपने दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलें। चलिए दोस्तों, तो शुरू करते हैं आज का नया वीडियो, जो कि विज्ञान है। विज्ञान सबसे महत्वपूर्ण सब्जेक्ट होता है और आपके रेलवे ग्रुप डी में तैयारी के लिए बहुत बढ़िया रहेगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए हुए अपना टॉपिक शुरू करते हैं। हाँ दोस्तों, ये देखिए आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है और आज का पहला क्वेश्चन है। हम आपको बताना चाहेंगे कि पहला क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है, जो कि इसमें पहला क्वेश्चन दिखाया जा रहा है। ये देखिए क्वेश्चन नंबर वन, सूर्य के सबसे निकट तारा कौन सा है? सूर्य के सबसे निकट तारा कौन सा है? हम आपको तीन सेकंड का टाइम देते हैं और अपना आंसर पहले आप लगाएँगे, उसके बाद हम बताएँगे। तो चलिए, आपका टाइम समाप्त हो चुका है और हमें उम्मीद है कि आप अपना जो है आंसर चूज कर लिए होंगे। ये देखिए, answer number D, Proxima Centauri. तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखिए, पानी में हवा का बुलबुला वैसे ही काम करेगा जैसे करता है। ए नंबर उत्तल दर्पण, बी नंबर उत्तल लेंस, सी नंबर अवतल दर्पण, डी नंबर अवतल लेंस। आपको तीन सेकंड का टाइम देते हैं, उसके बाद जो है आप इस हाँ तो उम्मीद उम्मीद है कि आप अपना आंसर चूज कर लिए होंगे। आंसर नंबर डी अवतल लेंस, ये हमारा सही क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों, तीसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, क्यूरी इकाई का नाम क्या है? ए नंबर, ऑप्शन ए में रेडियो एक्टिव धर्मिता, बी नंबर तापक्रम, सी नंबर ऊष्मा, डी नंबर ऊर्जा। तो चलिए तीन सेकंड का टाइम देते हैं और अपना आंसर चूज करिए।
हाँ दोस्तों, हमें उम्मीद है कि अपना आंसर आप चूज कर लिए होंगे। Answer number A radio active धर्मिता। Curie इकाई का नाम है रेडियो एक्टिव धर्मिता। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे चलते हैं। चौथा क्वेश्चन, घरों में लगे बल्ब आदि किस क्रम में लगे रहते हैं? ए नंबर श्रेणी क्रम में, बी नंबर मिश्रित क्रम में, सी नंबर समांतर क्रम में, डी नंबर किसी भी क्रम में। तो चलिए दोस्तों, हम तीन सेकंड का समय देते हैं और अपना आंसर चूज करिए। हमें उम्मीद है कि आप अपना आंसर चूज कर लिए होंगे। सी नंबर देखिए समांतर क्रम, हमारा आंसर सही है, सी नंबर समांतर क्रम। तो चलिए पांचवा क्वेश्चन देखिए, पांचवा क्वेश्चन है, पेंसिल का लेड है। A number graphite, B number charcoal, C number lime, D number कोयला। तो चलिए तीन सेकंड का टाइम देते हैं, आप अपना आंसर चूज कर लिए होंगे, हमें उम्मीद है। हाँ, ए, ए नंबर ग्रेफाइट, ये हमारा जो है आंसर है। पेंसिल का लेड है ग्रेफाइट। ओके दोस्तों, आज का वीडियो हम इसी पे समाप्त करते हैं और हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अच्छा हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक अवश्य करिए। जय माता दी।